नागेश्वर जोतिरली नागेश्वर जोतिरली के संबंध में एक कथा प्रसिद है कथा के अनुसार एक धर्म कर्म में विश्वास करने वाला व्यापारी था भगवान शिब में उसकी अनन्य भक्ती थी व्यापारिक कारियों में व्यस्त रहने के बाद भी वह जो समय बच्चता उसे आराधना, पूजन और ध्यान में लगाता था उसकी इस भक्ती से एक दारुप नाम का राक्षस नाराज हो गया राक्षस प्रवरिती का होने की कारण उसे भगवान शिव जरा भी अच्छे नहीं लगते थे वह राक्षस सदा ही ऐसे अफसर की तलाश में रहता था कि वह किस तरह व्यापारी की भक्ती में बाधा पहुचा सके एक बार वह व्यापारी नौक से कहीं व्यापारिक कार्य से जा रहा था उस राक्षस ने यह देख लिया और उसने अफसर पाकर नौक पर आक्रमन कर दिया और नौक के यात्रियों को राजधानी में ले जाकर कैद कर लिया कैद में भी व्यापारी नित्यक्रम से भगवान शिव की पूजा में लगा रहता था बंदी ग्रिह में भी व्यापारी के शिव पूजन का समाचार जब उस राक्षस तक पहुचा तो उसे बहुत बुरा लगा वह क्रोध भाव में व्यापारी के पास कारागार में पहुचा व्यापारी उस समय पूजा और ध्यान में मग्न था राक्षस ने उस पर उसी मुद्रा में क्रोध करना प्रारंब कर दिया राक्षस के क्रोध का कोई प्रभाव जब व्यापारी पर नहीं हुआ तो राक्षस ने अपने अनुचरों से कहा कि वे व्यापारी को मार डाले यह आदेश भी व्यापारी को विचलित न कर सके इस पर भी व्यापारी अपनी और अपने साथियों की मुक्ती के लिए भगवान शिव से प्रार्थना करने लगा उसकी भक्ती से प्रसन होकर भगवान शिव उसी कारागार में एक ज्योतिरलिंग रूप में प्रकट हुए और व्यापारी को पाशुपत अस्त्र स्वयम की रक्षा करने के लिए दिया इस अस्त्र से राक्षस दारूप तथा उसके अनुचरों का वद्ध कर दिया उसी समय से भगवान शिव के इस ज्योतिरलिंग का नाम नागेश्वर के नाम से प्रसिद हुआ